Yashomati Maiya के Nandlala.
ना ना उर्मिला, तुम्हें कछु भ्रम हुआ है। जे तो अभी अपने ताऊ जी के साथ था, है ना भैया?
मैं लक्ष्मण के घर की ओर जा रहा था तो मार्ग में मुझे Kanha, हो सकता है कि लक्ष्मण की बहू सही कह रही हो, क्योंकि जब मैंने Kanha को देखा तो उसके मुख पर माखन लगा हुआ था।
Kanha,
मैया चोरी तो तब होती है ना जब हम किसी को बिना बताए उसके यहाँ से कुछ खा ले, है ना? पर इनके यहाँ तो द्वार खुला था, मटकी खुली थी और ये स्वयं भी तो सामने बैठी थी।
Kanha, तूने काकी से अनुमति ली थी?
मुझे लगा कि इन्होंने बुलाया है मुझे।
उर्मिला, Kanha ने तुम्हारे घर आके माखन खायो, इसके अपराध की मैं भरपाई करूंगी। मैं तुम्हें दो गुना माखन दूंगी।
ये सत्य है, मैंने स्वयं ही इच्छा की थी इसे माखन खिलाने की, पर बात माखन की ना है जीजी।
तो फिर क्या बात है?
इसने मेरी माला,
उर्मिला, मन दुखी मत करो।
मैया मैंने माला जानबूझ के ना तोड़ी।
इसने वो ही माला तोड़ दी जीजी जो मेरे पति के प्रेम का प्रतीक थी। आपने ही कही थी ना जीजी, यदि कोई कष्ट हो तो यहाँ आ जाना, मुझे अपनी बड़ी जीजी ही समझना। आपने ही कहा था ना जीजी, यदि कोई परेशान करे तो आपसे बुरा कोई ना होगा।
हे नारायण, क्या मुझे अपने Kanha को फिर से दंड देना पड़ेगा?
मैया यदि नहीं काकी की यही इच्छा है तो आप मुझे फिर से दंड दे दो। मैं दंड के लिए तैयार हूँ मैया। मान दो मुझे उस उखल से, मैं उस उखल में बंधा रहूंगा, दिन भर धूप में खड़ा रहूंगा, भूखा प्यासा भी रह लूंगा। पर आप इनसे कहो ना, साधारण सी मोतियों की माला के लिए अपना मन क्यों दुखी करिए ये?
Kanha, ये कोई साधारण मोतियों की माला ना है। वैसे तो तेरी जो मुरली भी साधारण है ना, इसे कोई छीन ले तो तुझे कैसा लगेगा?
बहुत बुरा लगेगा।
बस ऐसे ही काकी को भी बुरा लगो ना, उनके लिए जो प्रेम का प्रतीक थी ना, मूल्य वस्तु की ना होती Kanha, भावनाओं की होती है। काकी की भावना जुड़ी थी ना।
जे ले, जे माला काकी को जाके दे। जे उनके माला की स्थान तो ना ले सकती, पर तेरे क्षमा की भावना उन तक पहुंचा सकती है।
मुझे क्षमा कर दो नहीं काकी, और ये भेंट स्वीकार करो।
ना ना, जीना चाहिए मुझे। जीजी जे मैं कैसे?
नहीं काकी, ये माला भी प्रेम का ही प्रतीक है। लो, वैसे एक बात कहूँ, मोतियों की माला टूट सकती है और फूलों की माला भी मुरझाई जाती है, इसीलिए माला जीवन भर आपके पास रहना रहे। मेरा प्रेम सदैव आपके साथ रहेगा।
इन्हें आए एक दिन भी ना हो और आते ही Kanha के हाथ से उपहार मिल गो।
कितनी भाग्यशाली है उर्मिला।
जसोदा जी, चोरी तो Kanha ने हमारे घर पे भी की थी, इसने हमें कछु ना दियो।
दियो ना माखन, दियो ना चांदी की मटकियों में।
मैया और मैं कोई अलग थोड़ी है।
Kanha, अधिक बातें मत बना। आगे से ऐसी उदंडता की ना तो बातें बना के मैया के दंड से ना बच पाएगो।
मैया, मैं कोई शरारत ना करूंगा, बस फिर से दंड मत ही देना।
Kanha की ओर से मैं क्षमा मांगती हूँ तुमसे।
कछु कहने की आवश्यकता ना है जीजी, जो हुओ अच्छे के लिए हुओ। आज की इस घटना से मुझे बहुत बड़ी सीख मिली है। प्रेम को वस्तु के साथ ना जोड़ना चाहिए, क्योंकि वस्तु तो रहे ना रहे, पर अपनों का प्रेम वो तो सदैव अपने साथ ही रहता है। ये मैं ना रख पाऊंगी।
अरे ना ना, ये तो तुम्हें रखनी पड़ेगी, Kanha ने दियो है।
नारायण नारायण।
नंद, बहू, बालक को ध्यान रखो तुम दोनों। राजा का लल्ला है, उसके कुछ अधिकार हैं तो बहुत से दायित्व भी हैं। यदि तुम दोनों चाहते हो कि तुम्हारे संस्कार उसके अंदर आए तो क्या अच्छा है क्या बुरा, ये उसे अभी से समझाना होगा।
अन्यथा समय को बदलते देर नहीं लगती। इससे पहले कि तुम्हारा राजकुमार पक्का चोर बन जाए, अंकुश लगाना आवश्यक है। बाकी तो तुम दोनों समझदार हो।
मैया, मैया मेरी बात सुनो ना। बाबा,
तुझे पता है लल्ला, तेरी मैया तुझसे कितना प्रेम करती है। तो तू ही बता, जो तुझ पर सारा संसार न्यौछावर करती है, यदि उसके सामने कोई आकर तेरे बारे में बुरा कहेगा, तेरी कमियां निकालेगो, कुछ भी करेगो, कैसा लगेगा उसे? हम सब चाहते हैं कि तू अच्छा लल्ला बने, ताकि सब तेरा उदाहरण दे, ना कि बुरा जिसकी सब निंदा करे।
पर बाबा मैं तो बात हर अच्छे वाले कार्य करता हूँ,
हाँ, कर तो है ना अच्छे कार्य, तू कर तो है अच्छे कार्य, पर सौ अच्छे कार्य करने के बाद यदि जाने अनजाने में एक बुरा कार्य भी कर देगो ना, ये समाज उस बुरे कार्य को ही स्मरण रखेगा। भलाई क्षण भर में भुला दी जाती है लल्ला, पर बुराई वो सदैव स्मृति में बनी रहती। यही इस समाज की रीत।
मुझे क्षमा कर दो बाबा।
लल्ला, तुझे पता है जब तू भूल करता है तो सबसे पहली उंगली तेरी मैया के लालन पालन पर उठती। ये सारे गांव वाले, सारे गोप गोपियां, सारा समाज, सभी तेरी मैया को दोष देते हैं कि उसने तुझे अच्छी शिक्षा ना दी। तो यदि तुझे क्षमा मांगनी है ना, तो मुझसे ना, तेरी मैया से मांग।
पर बाबा मैया मानेगी? मैया क्षमा कर दो, अब फिर मैं कोई ऐसा कार्य।
बैठो ना जीजी, बैठो। आजा लल्ला बैठ। जे देख, तेरे लिए लड्डू बनाए हैं, पर पहले तुझे माखन चख के देख कैसे बनो। अच्छा है, ले खा। कितना अच्छा बालक है तू। हम्म, सदैव ऐसे ही रहना, किसी की संगति में आके बिगड़ मत ही जाइयो, समझ आई?
मुझसे बात मत ही करो, बस सारा प्रेम दाव पे लौटा दो। हाँ नहीं तो।
सुन, नारियल के लड्डू खाएगा? मैं अभी लेके आती हूँ। <laughs>
किसी उपाय से बात नहीं बन रही तो रोक के दिखाओ ना, रामबाण उपाय है। आंसू देखते ही पिघल जाती है सारी माएँ।
हाँ।
ये देख, ये ले,
हम्म।
ले, जे सारे के सारे तेरे लिए हैं, खा।
यशोदा, बलराम को ये लड्डू अपने भाई के साथ भी बांटना चाहिए ना? Kanha को भी तो कितने प्रिय है ये लड्डू।
ना जीजी, इसे तो केवल दूसरों का माखन प्रिय है।
दे दो सारे लड्डू, दे दो मेरे खिलौने, सारी मिठाई दे दो अपने प्यारे बलराम को। मुझसे बात भी मत ही करो।
ऐसी भोली सूरत बना तो है कि दंड देने की शपथ भी ली हो तो स्वयं पर ही लज्जा आ जाए।
अपमान भी जाओ यशोदा, बालक ही तो है।
जे बालक ना है, जे तो छलिया है। अपनी बात मनवाने के लिए अनेकों उपाय करतो है जे, और फिर पूरे गांव में बताता फिरतो है कि मैया को मनाना कितना सरल है। पर अब मैं इसके मन का ना होने दूंगी।
अब इतना भी क्रोध मत ही करो मैया, मान जाओ मैया।
माता माता तू ही सारे जग की है विधाता, प्रेम है तेरा ऐसा निराला, विवश हो कर आए जगपाला। Yashomati Maiya के Nandlala, Yashomati Maiya के Nandlala, Yashomati Maiya के Nandlala, Yashomati Maiya के Nandlala.
लल्ला, मैंने हृदय से लगायो है, इसका अर्थ ये ना है कि मैं मान गई हूँ और सब भूल गई हूँ।
मैं तो क्षमा मांग रहा हूँ ना मैया।
ना Kanha, भूल हो जाने पर केवल क्षमा मांगना पर्याप्त ना है। सबसे पहले तुझे ये स्वीकार करना पड़ेगा कि तुझसे भूल हुई, फिर तेरे मन में क्षमा भाव होने चाहिए। तुझे ये आभास होना चाहिए कि जो हुओ वो अनुचित है। फिर तुझे अपनी भूल से सीख लेनी चाहिए Kanha. और चौथी बात, अविलंब अपनी भूल सुधारने का प्रयास करना चाहिए। और यदि भूल सुधारने की संभावना ना हो तो कछु ऐसा करना चाहिए कि भूल का प्रभाव कम से कम हो जाए। और फिर अंत में तुझे वचन देना चाहिए कि फिर से तू वो भूल कभी ना दोहराएगा।
मैं समझ गई मैया,
तुम्हारा लल्ला नटखट अवश्य है, परंतु समझदार भी।
मैं वचन देता हूँ मैया, आज के बाद मैं ऐसा कछु ना करूंगा जिसके कारण आपको लज्जित होना पड़े।
मेरा अच्छा Kanha, अब जा विश्राम कर, जा।
अभी अभी छोटी माँ मानी है, अब तुम फिर से कोई योजना मत बना लेना।
उसकी चिंता मत ही करो दाऊ, आप तो शीघ्रता से वो समझाओ जो मैया अभी कह रही थी भूल के बारे में। क्या नहीं करना है?
तो क्या तुम्हें छोटी माँ की बात समझ में नहीं आई? तो तुमने बाहर क्यों कहा कि तुम समझ गए हो?
क्योंकि दाऊ मैया को यदि पता चल गया था कि साधारण सी बात मुझे समझ में ना आ रही है तो उन्हें और क्रोध आया। तो आपको तो समझ में आई थी ना, आप तो समझा दो, आप मेरे दाऊ हो ना।
हाँ हाँ समझाता हूँ। छोटी माँ ने कहा था भूल हो जाए तो कभी भूल से भी भूल को भूलना नहीं।
हाँ?
हाँ, उनकी बातों का सार तो यही था।
अरे दाऊ, सार के चक्कर में आप सीधी सी बात को और कठिन बना रहे हो। फिर से मैया से ना पूछ सकते हो।
पर बाबा से पूछ सकते है। Kanha, यदि एक बार में कोई चीज समझ में ना आए तो तू उसके बारे में अनेक बार पूछ सकते है। प्रश्न पूछना समझदारी का प्रतीक होता है।
समझ गो बाबा,
तेरी मैया केवल इतना ही कहना चाह रही थी कि जब कोई भूल हो जाए तो उसे मन से स्वीकार करना चाहिए और उसके बाद हमें हो सके तो उस भूल को सुधारने का प्रयास करना चाहिए। और अंतिम और सबसे महत्वपूर्ण बात ये अवश्य याद रखना कि कि उस भूल को दोबारा भूल कर भी ना करना है।
समझ गो बाबा।
चलो तुम दोनों बातें करो, मैं जाता हूं।
अब सच्ची में समझ गए Kanha, या मैं समझाऊं?
नाना दाऊ, आप तो रहने ही दो।
तो बताओ, अब तुमने जो हानि की है उसे सुधारने के लिए अब क्या करोगे तुम?
एक उपाय है, पर मुझे उसके लिए सहायता की आवश्यकता पड़ेगी।
किसकी सहायता?
उन्हीं की जिनके पास उपहारों का भंडार है।
उपहार भंडार Kanha.
पहले कक्ष में बैठ के जाने कौन सी योजना बना रहा था, अब बार बार द्वार की ओर देख रहा है। चल क्या रहा है इसके मन में?
कब से बुला रहा, आप क्यों नहीं रहे हो आप?
आप बुलाएं और Kuber ना आए, ऐसा कैसे हो सकता है प्रभु?
कहिए, किससे भेंट करनी है आपको?
अपने भगवान से। अ, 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 आपसे ही भेंट करनी है नंदराज जी। प्रणाम।
प्रणाम।
ग्राहक ही तो विक्रेता का भगवान होता है ना। वो क्या है, मैं घर घर जाकर रत्न और आभूषण बेचने का कार्य करता हूँ।
तो आप स्वर्णकार हैं?
हाँ।
क्षमा करना, हमें अभी कछु ना चाहिए, आप जा सकते हैं।
बाबा देख तो लो, क्या पता कछु विशेष हो इनके पास। वैसे मैया ने अभी अभी वो माला नई काकी को दी है।
अवश्य ही बाबा और लल्ला दोनों ने मिलकर कोई योजना बनाई है।
स्वर्णकार जी, आपके पास मेरी प्यारी सी मैया के लिए कोई विशेष हार होगा?
कछु विशेष हो तो ही दिखाना। हमारी राजरानी का मन जीतना इतना आसान ना है।
ना ना, इसकी कोई आवश्यकता ना है। क्या आपको सच्ची में ऐसा लगता है कि मैं एक माला के कारण क्रोधित हूँ? हाँ, ये तो बालक है, पर आपने ऐसा कैसे सोच लियो? क्या मैं केवल वस्तुओं से प्रेम करती हूँ और उस पर से स्वर्णकार को बुला करके स्वांग भी कर रहे हो?
रानी जी, सत्य तो यह है कि
आप बीच में मत ही बोलिए श्रीमान।
यशोदा, मैंने ना बुलाया स्वर्णकार जी को। मैं जानता हूं तुम्हारे क्रोध का कारण क्या है।
आपकी मैया से तो मुझे भी भय लग रहा है प्रभु, ना जाने कब ये साक्षात मां दुर्गा बन जाए।
आप पे तो तनिक भी भरोसा ना है मुझे, बल्कि पूरा विश्वास है कि आपने ही बुलाया ही नहीं। जब भी ऐसी कोई बात होती है ना, आप Kanha के साथ मिलके जे ऐसी योजना बनाते हो।
नहीं, मैं इनके बुलाने से नहीं आया हूं, मैं श्री नारायण की इच्छा से आया हूं। श्री नारायण की सौगंध। मैंने सोचा कि यहां आकर एक दो हार तो बिक ही जाएंगे, और यहाँ वृंदावन की रानी जी जो रहती हैं।
अति मत करो Kuber जी। स्वर्णकार जी, ऐसी बात है तो आप ठहरो। मैया ने मुझे सिखाया है कि किसी को अपने द्वार से निराश ना भेजना चाहिए।
अरे पर
चिंता मत ही करो, इनके क्रोध में भी प्रेम ही छिपा होता है। बात अनोखी है ये, इसलिए आपको ये अनोखा दुर्लभ हार दिखाओ।
मैंने क्या समझाया था और उसने क्या समझ लिया। अरे मेरा चेयर थोड़ी था कि उपहार देकर अपनी भूल को सुधारा जा सकता है।
ये देखिए नंदराज,
ना
ये
ना, ये भी ना चलेगो।
इसकी तो शोभा ही निराली है।
ओहो स्वर्णकार जी, मैया को ये सब बिल्कुल अच्छा ना लगेंगे। कुछ विशेष दिखाओ ना, कछु अनोखा।
<laughs>
कितना सुंदर हार है, पर जे स्वर्णकार Kanha को उसे देखा क्यों ना रोए? वो तो मेरे सभी वस्त्रों के साथ जचेगो, बहुत खिलेगो मुझ पे।
स्वर्णकार जी, आप ये वाला दे दो मैया के लिए।
और आपके लिए क्या राजकुमार?
मुझे बस एक मोती दे दो आप।
बस केवल एक मोती।
हाँ।
ये रानी जी के लिए माला और ये राजकुमार जी के लिए मोती।
स्वर्णकार जी, मूल्य तो लेकर जाओ।
हाँ,
प्रभु के दर्शन मिल गए, और क्या चाहिए मुझे? जो ठीक लगे वो दे दीजिए। प्रणाम, प्रणाम।
लो मैया, बताओ कैसा है?
सुनो जी, अपने लल्ला को समझा दो, यदि उसे लगता है कि मैं उपहार की भूखी हूँ तो जे उसकी भूल है।
अरे उपहार ना है मैया, ये तो साक्ष्य है कि मुझे ये भूल समझ में आ गई है और ये भी समझ आ गया है कि कैसे आज मेरे कारण मेरी मैया को लज्जित होना पड़ो। ये साक्ष्य है इस बात का कि मैं सच्ची में क्षमा मांग रहा हूँ कि मेरे कारण आपको इतना दुख पहुंचा है। ये इस बात का भी साक्ष्य है कि मैंने अपनी भूल से सीख ली है कि मैं यदि कछु अनुचित कार्य करता हूँ तो पहली अंगुली मेरी मैया के ऊपर उठती है।
तुझे जे आभास होना चाहिए कि जो हुओ वो अनुचित है, फिर तुझे अपनी भूल से सीख लेनी चाहिए Kanha.
और इस ये इस बात का साक्ष्य है मैया कि मैं अपनी भूल सुधारना चाहता हूँ। जो हो चुका है उसे तो मैं बदल ना सकता, पर कम से कम वो माला तो बदल ही सकता हूँ जो आपने नई काकी को दी है।
और चौथी बात, अविलंब अपनी भूल सुधारने का प्रयास करना चाहिए।
इन सब का साक्ष्य होने के साथ साथ ये मेरे वचन का प्रतीक है मैया कि मैं आज के बाद ये भूल कभी ना करूंगा।
तुम्हें विश्वास तो ना होगो, पर मैं कह देता हूं कि जो कुछ भी कर रो है, जो कुछ भी कह रो है, उसमें मेरा रत्ती भर भी योगदान ना है।
अब तो मैंने वचन भी दे दो मैया, अब तो स्वीकार कर लो ना इसे। आपको जो अच्छा लगा था वो ही हार लेकर आए हो, फिर भी ना लोगे आप?
इधर आ, तुझे कैसे पता चलो कि जेही वाला हार मुझे सबसे अच्छा लगो?
एक लल्ला को अपनी मैया की रुचि पता चलनी चाहिए ना। अब तो क्रोध छोड़ दो ना मैया, मान जाओ ना।
पर जे अंतिम अवसर है लल्ला, यदि फिर से कोई गोपी ने तुझ पर आरोप लगाओ ना तो
ऐसा ना होगा मैया, आप चिंता मत ही करो, उसके लिए भी सोच के रखा है मैंने।
चोरी तो Kanha ने हमारे घर पे भी की थी, इसने हमें कछु ना दियो।
जे एक मोती तो किस किस को देगो?
मैया, वन में आपने ही कही थी ना, एक बीज से पूरा वृक्ष उगा तो है।
तो तू इस मोती को बोएगो?
हाँ, जो उस मोती को बोएगो उसमें से वृक्ष उगाएगो, और जब उसमें मोतियां आएंगी तो जे सारी गोपियों को देगो ना लल्ला?
आपने तो मेरा मन पढ़ लियो मैया।
अ- अरे पर <laughs> मैं परिहास कर रही थी लल्ला, मोती वृक्ष पे ना उगते।
क्यों ना उगते मैया, जब छोटी सी गुठली से बड़ा सा आम का वृक्ष उग सकते है, ढेर सारे जामुन उग सकते हैं, तो मोती क्यों ना उग सकते?
लल्ला, बीज से केवल फल और फूल उगते हैं, मोती ना।
पर मैया आपने तो कही थी श्री नारायण का नाम लेने से सब कुछ संभव हो जाता है, तो फिर ये क्यों ना होगा? नारायण के नाम में तो बहुत सारी शक्ति है, है ना?
हाँ पर
यशोदा, जीवन की सीख करने से ही मिलती है। जब करेगो तभी सीखेगो। हम केवल इसकी सीखने में सहायता कर सकते हैं, है ना?
मैया बाबा होगा, कल सुबह हमारे आंगन में मोतियों का वृक्ष मिलेगा, देखना आप दोनों।
चल आ जा।
हे नारायण, ये कैसे संभव है? सुनो जी, ये देखो।
क्या हुआ यशोदा?
क्या होगो Kanha सुबह सुबह?
आप चाहती थी ना कि आप सबको मैं कछु ना कछु दूं। देखो कितना विशेष उपहार है मेरे पास।
जे जे तो मोती है।
मोतियों का ब्रज?
पर ये तो असंभव है ना।
लो आप सभी तो कहती हो मैं बहुत अधिक प्रश्न पूछती हूँ, और अब देखो आते ही सबके सब प्रश्न पे प्रश्न पूछने लगे। अब खड़ी रहोगी कि आगे बढ़ के मोती भी लोगी? सुलक्षणा काकी आओ ना।
हमारी इच्छा पूरी हो गई, Kanha के हाथ से उपहार मिल गो हमें।
प्रभु, ये चमत्कार तो सभी के सामने कर दिया आपने। कहीं इससे आपका सत्य मैया को पता तो नहीं चल जाएगा?
ये तो सच्ची के मोती है, वैसे ही जैसे स्वर्णाकार के पास होते हैं।
वृंदावन में जब से आए हैं कोई ना कोई चमत्कार तो हो ही रहा है।
अवश्य ही किसी बहुत बड़ी देवी का आशीर्वाद प्राप्त है इस स्थान को।
देवी का आशीर्वाद या फिर हमारे Kanha का? कहीं सच्ची में Kanha चमत्कारी तो ना है?
मैंने कहा था ना प्रभु, फंस गए।
जे वृक्ष अवश्य ही Kanha ने बोए होगो, है ना जीजी?
आप सब भी ना बिना सत्य जाने ही बोलने लगती हो। ये मेरा चमत्कार ना है, ये तो देवी का चमत्कार है।
कौन सी देवी का?
मेरे मैया अर्थात आपकी यशोदा देवी का।
जी क्या कह रहे हो Kanha?
सत्य ही तो कह रहा हूँ। आप सभी बताओ, जब हम गोकुल से वृंदावन आ रहे थे तो किसने कही थी कि वृंदावन में सबको गोकुल जैसी सुख सुविधा मिलेगी?
यशोदा जी।
और यहाँ आने के बाद भगवान श्री गणेश का स्वर किसको सुनाई दिया था?
यशोदा जी।
और कल किसने कही थी हमारा Kanha मोती को बीज की तरह बोएगा, फिर उसमें से बड़ा सा वृक्ष उगेगा और उसमें मोती आएंगे।
यशोदा ने।
आप भी
तो मैया हुई ना मेरी चमत्कारी।
ये जो कहती है सत्य होके ही रहता है।
चुप कर नटखट, कुछ भी उल्टा सीधा आके जा रहे हो।
वैसे यशोदा जी, Kanha कहे तो सत्य रहो हैं।
तुम भी इसकी बातों में आ गई सुलक्षणा। अरे जे तो सारे संजोग जोड़ के बस अपनी बातें सिद्ध करने का प्रयास कर रहे हो। मैं कोई देवी ना हूं, मैं तो बस साधारण सी मैया हूँ और जे मेरा साधारण सा लल्ला है।
पर ये मोतियों का वृक्ष चमत्कार है ना? पक्की बात है, लगता है किसी ना किसी देवी देवता का आशीर्वाद है इस स्थान को।
वो सब तो मैं ना जानती, पर हाँ श्री नारायण का आशीर्वाद तो अवश्य है। ये सब।
मैं जानता हूँ कि आप मेरी प्रतीक्षा कर रही हैं।
कौन प्रभु?
आशीर्वाद नारायण का हो या देवी देवताओं का, हम धन्यवाद तो तुझे ही कहेंगे Kanha.
Kanha, बहुत बहुत धन्यवाद, इतना अच्छा उपहार दिया है।
अच्छा जीजी, अब हम चलते हैं। नारायण नारायण।
नारायण नारायण।
For more updates, subscribe to our channel, click the show links and enjoy watching the videos.